गुड मॉर्नि फ्रेंट्स, एस्वी एक्जाम क्लासेज में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज मैं बात करने वाला हूँ, जेटेट पास अस्टुडेंट्स के बारे में जो जेटेट पास करके बैठे हुए हैं, उनकी नियुकती किस परकार होगी किस तरह का एक्जाम होगा, एक्जाम का पेटर्न क्या होगा, किस तरह से तयारी करेंगे इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए हम आप से बात करने वाले हैं सबसे पहले आप लोग हमारा टेलिग्राम चैनल जोइन कर ले तेलिग्राम चैनल SB एक्जाम के नाम से है आप सर्च करेंगे तेलिग्राम में SB एक्जाम वहाँ पर हमारा चैनल दिखे जाएगा वहाँ पर आप जाइन कर सकते हैं क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे पीडियाफ आप लोगों के लेटेस्ट नियोज बहुत सारी तैयारी से रिलकेट विडियो वहाँ पर मिल जाएगा साथी साथ डिस्क्रिप्सम में भी आपको हमारा टेलिग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा देखे अब नियुकती के लिए जो जेटेट पास कर चुके हैं उन्हें एक और एकजाम देनी होगी उन्हें एक और एकजाम देनी होगी पहले जो मेरिट के आधार पर मेरिट के आधार पर जो नियुकती होती थी वो अब नियुकती बंद हो गया इसके लिए सिच्छा विभाग ने सिच्छा विभाग ने नीमावली बना चुकी है लेकिन अंतिम रूप फाइनल टच कैबिनेट में पास होने के बाद ही मिलेगा बाद ही मिलेगा तो अब जो सिच्छक पातरता परिच्छा पास कर चुके हैं आनि जेटेट पास कर चुके हैं उन्हें एक और एकजाम देनी होगी उसकी संसोधित निक्ति निमावली ड्राफ्ट कर लिया गया है सिच्छा मंत्री को ये भेजा जा रहा है भेजा गया है प्रस्ताव को जब सिच्छा मंत्री से अपरूब करेंगे तो ये चलाएगा कैबिनेट के पास और cabinet जब अप्रूब कर देगी तो ये निमावली बन जाएगी उसके बाद आप लोगों का निकलेगा ये नोटिफिकेशन एक्जाम का और ये एक्जाम लेने वाली है जारखंड करमचारी आयोग जारखंड करमचारी आयोग वो आपको एक्जाम लेगी इसमें संभवता जो इसके पहले जारखंड करमचारी आयोग का लेने वाले एक्जामस के बारे बताये गया था कि इसमें पहले पेपर के रूप में हिंदी और अंग्रेजी जो 33% कौलिफाइंग रहेगा हो सकता इसमें भी वही रखे और दूसरा पेपर जो खोर्टा वगेरा छेत्रिय भासा रहता है उसको रखा जाए और तीसरे पेपर में सामायन ग्यान रखा जाए एक ही पाली में एक्जाम होगा लेकिन कोश्चन पेपर को तीर भाग में बाट देगा और दूसरा और तीसरा दोनों को मिला करके आपका मेरिट बनेगा पहला जो हिंदी अंग्रेजी का है वो केवल क्वालिफाइंग रहेगा तो आप लोगों को अब क्या करना है आप लोगों को जब तक पूरी निमावली नहीं बन जाती है शिलेबस नहीं आ जाता है तब तक बैठना नहीं है सोच सोच के बैठने से दिक्कत है बैठते रहोगे दूसरा तैयारी करते रहेगा वो आगे निकल जाएगा तो क्या अभी तैयारी आप लोग करेंगे जारखंड का सामाइन ग्यान जारखंड का सामाइन ग्यान इसको आप अभी तैयारी करके रख लें साथी साथ आपका जो छेत्रिये भासा है जो आपका छेत्रिये भासा जिस जिल्ला के लिए ये जिल्ला वार होगा जिल्ला अधार जन्जातीय भासा है उसे आप अभी तयार करके रख लें। और निस्टीत रूप से ये दोनों चीजे रहना चाहिए तो ये चीजे आप पहले से करके रखेंगे तो जो छुट रहा होगा आप उसको करेंगे। क्योंकि आप इसको पहले स्कर चुके हैं तो जारखंड का सामयन ग्यान और आपका छेत्रिय भासा छेत्रिय भासा ये दो चीज अभी कर लेने की ज़रुरत है जब नोटिपिकेशन निकले जब सिलेबस निकले तो बाकी चीजे जो छुटेगा उसको कभर करिएगा लेकिन अ कुछ तयारी करते रहना है और तयारी क्या करेंगे सामयन ग्यान और छेत्रिय भासा ये दो चीजों का तयारी पूरी करके रख लिजिए सामयन ग्यान और छेत्रिय भासा आपका जेससी के एकजाम में भी काम आएगा ये जरूरी नहीं कि केवल आप टीचर के एकजाम में ह पर भी वो आपको काम देगा, दोनों जगहों पर काम देगा, कहाबत है एक, एक तीर से दो निशाना, आप एक की तैयारी कर रहे हैं, दो दो तीन तीन जगह पर आप बैठ जाएंगे, तो जैससी में भी आपका लाबदायक रहेगा, तो अभी बैठना नहीं है, तो क्या करन है, जारखन सामयन ग्यान और छेत्रिय भासा, ये दो चीज को पूरा कम्प्लीट कर लिजिए, पूरा कम्प्लीट कर लिजिए, जितना जल्दी होता है, उतना जल्दी आप कम्प्लीट कर लिजिए, अभी हमारा क्लास जारखन सामयन ग्यान का धेली चल रहा है, साथी साथ हमारा जो एप है एप पर छेत्रिय भासा का recorded class upload है आप वहां से भी तयारी कर सकते है तयारी कैसे करना है बिसेज जानकारी के लिए आप हमसे जुड़े रहें हमसे जुड़ने के लिए यह हमारा WhatsApp नमर है यह हमारा WhatsApp नमर है आप इसमे जेटेट मैंस लिख करके भेजएंगे तयारी वाले ग्रूप में हम अभी आपको एड़ कर देंगे ताकि कुछ-कुछ आपको फायदा हो सके तो दोस्तों बैठिएगा नहीं करना क्या है सामयन ग्यान और यह चित्रिय भासा दोनों की तयारी करना है साथ ही साथ आप हमारा टेलिग्राम चैनल को भी जोइन कर लिजिएगा वहाँ से भी बहुत सारा चीजें आपको मिलता रहेगा तो आज के लिए बस इतना ही हम लोग फिर मिलेंगे नेस्ट अबडेट के साथ तब तक पे लिए धन्यवाद जये